जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत ही अच्छे से आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर रहे होंगे। मैं आपके लिए एक शानदार न्यूज लेके आया हूं कि CISF कांस्टेबल ड्राइवर की न्यू भर्ती आ चुकी है, तो आपको भी अपना फॉर्म अप्लाई करना है। अब कुछ लोगों के मन में ये डाउट आ रहा होगा कि सर अगर ड्राइवर की पोस्ट है तो लाइसेंस भी चाहिए, तो लाइसेंस बिल्कुल चाहिए। अब लेकिन कुछ डाउट ऐसे भी आपके कि सर लाइसेंस तो चाहिए, लेकिन कौन सा लाइसेंस चाहिए, लाइट लाइसेंस चाहिए या हेवी ड्राइविंग लाइसेंस चाहिए? तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आपके पास में लाइट ड्राइविंग लाइसेंस भी है, लेकिन वो तीन साल पहले का होना चाहिए, ध्यान रखना। अगर वर्तमान में दो हज़ार तेईस जनवरी है तो आपके पास में वो जनवरी दो हज़ार बीस या जनवरी दो हज़ार उन्नीस यहां तक अगर बीच में बना हुआ है तो आप इस भर्ती में अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। बाकी फॉर्म तो अप्लाई सबको करना है, जिसके पास लाइसेंस है उसको भी करना है, जिसके पास लाइसेंस नहीं है उसको भी फॉर्म अप्लाई करना है, क्योंकि कम से कम आपको वहां पर डीवी का प्रोसेस पता चलेगा, एग्जाम आप देंगे तो आपको एग्जाम का भी एक अच्छा अनुभव होगा। तो मैं आपको बता देता हूं कि क्या-क्या आपको इंफॉर्मेशन इसमें मैं देने वाला हूं। बहुत ही शानदार इंफॉर्मेशन आपको इस video से मिलेगी। ये देखो कांस्टेबल ड्राइवर साहब बैठे हैं, चार आगे गनर भी लगे हुए हैं। टोटल पोस्ट है वो चार सौ इक्यावन है भाई। टोटल पोस्ट है अपनी कितनी है, चार सौ इक्यावन है। एप्लीकेशन की जो तारीख है, आप जो ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो तारीख है वो तेईस जनवरी से लेकर बाईस फरवरी के बीच में बताई गई है आपके सामने। तेईस जनवरी से लेकर बाईस फरवरी एग्जामिनेशन अपना ये है। अब आप कहोगे सर आयु में कोई विशेष छूट है क्या? तो आयु उम्र सीमा है इक्कीस वर्ष से लेकर सत्ताईस वर्ष के बीच में आप फॉर्म भर सकते हैं। ओबीसी को ऊपरी सीमा में तीन साल की छूट, मतलब ओबीसी वाले तीस साल तक अपने फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, और एससी एसटी कैटेगरी को पांच वर्ष की छूट, यानी सत्ताईस और पांच बत्तीस साल तक। अब आप कहोगे सर कौन कौन से आयु वर्ग सीमा वाले फॉर्म भर सकते हैं? तो जिनका जन्म बाईस फरवरी उन्नीस सौ छियानवे के बाद और बाईस फरवरी दो हज़ार दो से पहले हुआ है वो इस भर्ती के लिए एलिजिबल है। और मेन बात, जिनके पास में ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए। ये आपके पास में पोस्ट बताई गई है general, EWS, OBC, SC, ST, female की कोई अलग से पोस्ट इसमें नहीं बताई गई है। एक कांस्टेबल ड्राइवर है, दूसरा कांस्टेबल ड्राइवर पंप ड्राइवर है, तो दोनों की अलग अलग पोस्ट का प्रेफरेंस भी आपको दिया गया है। आप कहोगे सर क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, टेंथ पास या ट्वेल्थ पास? तो आपके लिए यहाँ टेंथ पास क्वालिफिकेशन रखी गई है। अब देखिएगा, अब आपको मेन बात इसका पता होना चाहिए कि सिलेक्शन की प्रोसेस में सबसे पहले क्या रहेगा। तो सिलेक्शन की प्रोसेस में आपका सबसे पहले देखिएगा फिजिकल रहेगा, उसके बाद आपका डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तीसरे नंबर पर आपका ट्रेड टेस्ट होगा और रिटर्न होगा। उसके बाद में फाइनल में क्या होगा, रिटर्न, और फिर फाइनल आपकी क्या बनेगी, मेरिट बनेगी। अब आप कहोगे सर फिजिकल में तो आप बता देना क्या क्या होता है, आगे मैं बता दूंगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, ट्रेड टेस्ट में क्या होगा सर, ट्रेड टेस्ट में ध्यान रखना driving test for light vehicle के लिए आपको पचास अंक दिए जाएंगे।
Driving test for heavy vehicle के लिए भी आपको 50 अंक दिए जाएंगे और प्रैक्टिकल नॉलेज यानी जो वाहनों से संबंधित नॉलेज है उसको आपको 30 अंक दिए जाएंगे। अब आप कहोगे सर दोनों होना जरूरी है क्या? तो देखो, या तो आपके पास में लाइट लाइसेंस होना चाहिए या हेवी ड्राइवर, क्योंकि जिसके पास लाइट है उसी को तो क्या मिलेगा, हेवी मिलेगा, है ना। सीधा हेवी किसी को नहीं मिलता, पहले लाइट लाइसेंस बनवाना होता है, 3 से 4 साल बाद में, उसके बाद में हेवी लाइसेंस भी आपका बन जाएगा। तो समझ गए होंगे इस प्रोसेस को आप अच्छे से। रिटर्न में देखिएगा, रिटर्न जो रिटर्न एग्जाम होगा उसके सिलेबस में सेम का सेम आपके जी के 25 क्वेश्चन आएंगे, मैथ के 25 क्वेश्चन, रीजनिंग 25 क्वेश्चन और हिंदी या इंग्लिश में से 25 क्वेश्चन, या तो हिंदी चयन कर सकते हो या इंग्लिश। नो नेगेटिव मार्किंग, सबसे अच्छी बात है कि आप यहां पर तुक्के भी लगा सकते हो, नो नेगेटिव मार्किंग। देखो अब आप तुक्के लगाओगे तो सभी तैयारी करने वाले भी क्या लगाने वाले हैं, तुक्के लगाने वाले हैं। तो आप अपने मेहनत को एक बार फिर से यहां आजमा सकते हैं। बहुत ही अच्छी vacancy आपके सामने आ चुकी है। आप कहोगे सर हाइट क्या चाहिए हमें, हाइट क्या चाहिए? तो हाइट का सवाल है 167 सेंटीमीटर आपकी हाइट चाहिए। चेस्ट के बारे में बताया गया है 80 से 85 सेंटीमीटर, चेस्ट के बारे में 80 से 85 सेंटीमीटर आपको बताया गया है। नेक्स्ट लॉन्ग जंप है भाई, इसमें लंबी कूद है 11 फीट, बहुत ही कम बताई गई है, लॉन्ग फीट होगा 11, हाई जंप होगा 3 फीट और 6 इंच, हाई जंप है आपको जो 3 फीट और 6 इंच का बताया गया है। सैलरी के बारे में बताऊं तो 21,700 से 69,100, यानी पैसा ही पैसा आपको इसमें मिलने वाला है, पैसा ही पैसा आपको इसमें मिलने वाला है। तो देखो थोड़ा सा इसमें से थोड़ा सा, हाँ हाँ रनिंग का बारे में देखिए, रनिंग के बारे में यहां बता दिया है कि रनिंग के बारे में 800 मीटर की रनिंग होगी, दो राउंड 4-400 मीटर के, जिसमें 3 मिनट और 15 सेकंड का यानी पर्याप्त समय आपको दिया जाएगा। तो मुझे पता है कि सिलेक्शन प्रोसेस में अब हम क्या सीखे, सिलेक्शन प्रोसेस में फिजिकल तो लगभग हर बंदा क्लियर करेगा, फिजिकल भी आपको करने और फिजिकल के ऑफलाइन वे Offline Batch ही होंगे, Online Batch कौन करवाता है फिजिकल, तो फिजिकल के आप ऑफलाइन आके यहाँ पे तैयारी कर सकते हो। अब बहुत आसानी से आप फिजिकल क्लियर करोगे। उसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यानी लाइसेंस, आपके पास टेंथ पास की मार्कशीट है या नहीं, ये सारे डॉक्यूमेंट आपके चेंज होंगे। उसके बाद में आपका ट्रेड का टेस्ट होगा और उसके बाद में आपका रिटर्न और उसके बाद में आपकी फाइनल लिस्ट आ जाएगी जिनका, जिनमें आपका नाम अवश्य होगा, क्योंकि आप अच्छी मेहनत कर रहे हैं तो आपका सिलेक्शन अवश्य होगा। मां को कहना है कि मां तेरे पसीने की हर बूंद को मोती से चमकाऊंगा, मां तू सपने प्यारे प्यारे देखना, पूरा करके मैं दिखलाऊंगा। एक बार सभी को जय हिंद, जय भारत।